लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें barkatbutique को और क्लिक करें बेल आइकन पर, ताकि सिलाई से रिलेटेड कोई भी वीडियो आप मिस ना कर सकें।
Hello friends, welcome to my channel. आज हम आपको simple Suit की stitching बताने जा रहे हैं, जिसमें मैं आपको गला, बाजू, फिटिंग सब बताने वाली हूँ। तो आज हम सिलने वाले हैं सादा कमीज़ यानी simple Suit. इसकी Cutting मैंने पहले ही कर ली है और simple Suit की Cutting की वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। इस वीडियो में हम आज पूरी कमीज़ सिलना सीखेंगे, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने ली है ये बुकरम यानी कैनवास। बुकरम का ये हमने एक पीस लिया है। इसको हमें क्या करना है, इसमें से हमें गला काटना है। तो बुकरम के हम गले की Cutting करेंगे। बंद भाग की तरफ से चौड़ाई लेंगे। बुकरम को मोड़ा हुआ है हमने। ढाई इंच मैं यहाँ चौड़ाई ले रही हूँ। नॉर्मल लोगों के लिए बिल्कुल सही रहती है ढाई इंच चौड़ाई। और लंबाई ले रही हूँ मैं साढ़े छः। नॉर्मली लंबाई साढ़े छः ही होती है, बाकी आप जितना पहने। अगर आप छः का पहनते हैं तब साढ़े छः लेंगे। तो इस तरह से हम निशान लगा लेंगे। इस तरह से हम निशान लगा लेंगे। और इसके बाद अब हम चाहें गोल गला बनाएं या कोई सा भी इसके अंदर डिज़ाइन बना सकते हैं। तो मैं आपको स्वीट नेक डिज़ाइन बताने जा रही हूँ। इस तरह से हल्की सी हम गोलाई करते हुए नीचे को हल्की सी नोक निकाल देते हैं। अब हम इसकी Cutting कर लेंगे। मतलब जो भी हमें बनाना है साढ़े छः इंच के अंदर ही बनाना है। ये देखिए गले की Cutting हो गई है। अब बाहर की बुकरम काट लेंगे। इस तरह से हमारी ये बुकरम भी कट गई है बाहर की। अब हम इसको एक कपड़े पर रखकर सिलेंगे। जो हमारे सूट का पीस होता है उस पर ही रखकर सिलेंगे हम। ये देखिए ये बचा हुआ टुकड़ा है, आगे या पीछे का कोई पीस नहीं है। बचा हुआ टुकड़ा लेंगे, इस तरह से गला रखेंगे बुकरम का जो हमने काटा है, और दोनों तरफ चौक से निशान लगाएंगे ताकि गला सिलते वक्त भागे ना। चाहे तो हाथ की सुई से भी कच्चा कर सकते हैं, लेकिन हम मशीन से कच्चा करेंगे। तो अब हम इस पर मशीन से कच्ची सिलाई लगाएंगे। ये देखिए इस तरह से बीचों बीच पूरे गले पे इस तरह से हम सिलाई लगा लेंगे। देखिए हमने सिलाई लगा ली है। अब हम इसके बाहर का एक्स्ट्रा कपड़ा काट देंगे। देखिए बिल्कुल सही जगह लगा है गला। एक्स्ट्रा कपड़ा काट देंगे अब हम इस तरह से आधा आधा इंच छोड़कर, सिर्फ आधा आधा इंच ही हमने रहने दिया है, बाकी सब काट देंगे। और अब हम इस कपड़े को मोड़कर सिलाई लगाएंगे। बुकरम के ऊपर इस कपड़े को हम मोड़ देंगे और इस तरह से हम सिलाई लगाएंगे।
ये देखिए देखिए हमारे गले पे सिलाई लग गई है। इस तरह से हमने ये बुकरम का जो काटा था गला वो इस पीस पे तैयार कर लिया है। अब हम इसको मोड़ेंगे इस तरह से, डबल कर लेंगे बराबर और बीचों बीच इसमें निशान लगा देंगे और एक कुटका लगा लेंगे। बड़ा सा कुटका लगाएंगे, छोटा नहीं, इस तरह से। और सेम ऐसा ही निशान हमें सूट में लगाना है। तो ये हमने आगे का पीस लिया है और गले में हमने निशान लगाया था उल्टी तरफ, सूट में हमें निशान लगाना है सीधी तरफ। तो इस तरह से हम बराबर करके रख लेंगे सूट को भी और इसमें हम निशान लगाएंगे बीचों बीच और कुटका भी लगा देंगे इसमें भी। कपड़े को बिल्कुल बराबर करके रखना है। तो ये देखिए इसका जो बीच है वो इधर नहीं है, बिल्कुल किनारी पर है, चौक की किनारी नज़र आ रही है। और ऐसे हम सीधे पे सीधा यानी सीधी तरफ से, सूट की सीधी तरफ से गला रखेंगे और बीचों बीच सिलाई लगाएंगे। देखिए इस तरह से कच्ची सिलाई लगा रहे हैं। इस तरह से हमारा गला जो है वो बिल्कुल बीचों बीच सेट हो जाता है। नाप कर देखेंगे, ये देखिए ये बराबर आना चाहिए, छोटा या बड़ा नहीं होना चाहिए। इस तरह से एकदम बराबर आना चाहिए। तो इधर से भी बराबर है, सूट भी बराबर है। इसका मतलब ये गला हमारा जो है बिल्कुल सही लगा है। और अब हम इसको खोलकर इसमें सिलाई लगाएंगे। बहुत अच्छे तरीके से हमारा ये गला लग गया है। अब हम इसमें सिलाई लगाना शुरू करेंगे। तो सिलाई कैसे लगानी है, इस तरह से हमें बुकरम की बिल्कुल किनारी पर सिलाई लगानी है, बहुत ज़्यादा बुकरम के ऊपर चढ़ाना नहीं है। और ये छोटी सिलाई लगानी है, तीन नंबर या ढाई नंबर। और इस तरह से जिस शेप में ये गला बना हुआ है उसी शेप में हम सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए हमने ये पूरे गले में सिलाई लगा ली है। हल्की सी बिल्कुल मामूली सी बुकरम पे चढ़ा के लगाते हैं। इस तरह से ये गला जुड़ गया है। अब हम इस गले में अंदर की Cutting करेंगे, आधा आधा इंच कपड़ा छोड़कर उसी शेप में कर देंगे Cutting. कट लगा देंगे, कट से झोल नहीं आती है, फिनिशिंग आती है। सिलाई से पीछे की तरफ ही लगाते हैं कट। और अब हम इस गले को अंदर की तरफ पलट देंगे। तो ये देखिए इस तरह से पलट कर अब हम इस गले के बीच में या हल्की सी साइड में कच्ची सिलाई लगाएंगे और ऊपर वाले कपड़े को इस तरह से खींचेंगे हम। देखिए हाथ से जैसे मैं खींच रही हूँ, हल्के हाथ से इस तरह से खींच कर सिलाई लगानी है।
इससे हमारे गले में फिनिशिंग आती है। कपड़े को अपनी ओर नहीं खींचना होता है, पीछे की तरफ धकेलना होता है। ये देखिए, ये हमारा गला बन गया है। अब हम इसमें फिनिशिंग के लिए एक सिलाई और लगाएंगे। ये हमने कच्ची सिलाई लगाई थी, अब हम पक्की सिलाई लगाएंगे बिल्कुल किनारी पर। इससे गले में बहुत अच्छी फिनिशिंग आ जाती है। हल्के हाथ से लगानी है, रोक रोक कर, जहाँ गोलाई आए वहाँ रोकनी है इस तरह से। और ये देखिए, पूरे गले में हमने सिलाई लगा ली है। इस तरह से हमारा ये गला बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है। और अब हम इसमें तुरपाई करेंगे। तो पीछे की तरफ हम तुरपाई कर लेंगे और ये जो कच्ची सिलाई हमने पहले लगाई थी उस कच्ची सिलाई को हम हटा देंगे। ये वाली कच्ची सिलाई हटा देते हैं तुरपाई के बाद। ये देखिए, तुरपाई करके हमने आगे का गला बिल्कुल तैयार कर लिया है। अब हम इसके बाद पीछे का गला बनाएंगे। तो अब हम उसके लिए पीछे का पीस लेंगे। ये देखिए, ये मैंने पीछे का पीस लिया है और इसको मैंने डबल करके रख लिया है। इस तरह से डबल करके रख लिया है। और इसमें अब हम गले का ड्राफ्ट लगाएंगे। बुकरम पे हमने चौड़ाई ली थी ढाई इंच, तो हम यहाँ पर चौड़ाई लेंगे सवा दो इंच, क्योंकि बुकरम पे सिलाई में नहीं जाता है, यहाँ कपड़ा सिलाई में जाएगा। लंबाई अपनी इच्छा अनुसार ले लेंगे। यहाँ मैं साढ़े तीन इंच लंबाई ले रही हूँ और आधा इंच की, कुल आधा इंच की हम इसमें गोलाई करेंगे। ये देखिए, इस तरह से गोलाई कर देंगे और Cutting कर देंगे। ये देखिए, पीछे गले की भी परफेक्ट Cutting हो चुकी है। अब हम इसमें लगाएंगे Oreb पट्टी। पीछे का गला हमें Oreb पट्टी के साथ बनाना है। Oreb पट्टी लगाकर, तो ये मैंने Oreb यानी आड़ी पट्टी काट कर जोड़ ली है। इसकी Cutting का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और अगर आपको काटना आती है तो आप काट सकते हैं ईज़िली। इसको इस तरह से मोड़ेंगे हम और मोड़कर सीधी तरफ से, सूट की सीधी तरफ से ऐसे लगाना शुरू करेंगे। जहाँ खुला भाग है वही सिलेंगे और मशीन के लगभग एक पैर की सिलाई लगाएंगे। पट्टी हमें खींचनी नहीं है, बहुत ही हल्के हाथ से लगानी है। ये देखिए, ऐसे बिल्कुल भी नहीं खींचनी है पट्टी। और इस तरह से हम पूरी पट्टी लगा लेते हैं गले में। अब हम इसमें कट लगाएंगे हल्के हल्के। कट हमेशा सिलाई के पीछे लगाते हैं, सिलाई के आगे नहीं। और अब इस जो सिलाई है इसके ऊपर पट्टी को रखकर, यानी इसी के ऊपर पलट देंगे सिलाई के ऊपर, और इस पे हम बिल्कुल किनारी पर एक सिलाई लगा लेंगे। पीछे गले में कोई भी कच्ची सिलाई नहीं लगती है, सारी पक्की सिलाई लगती है।
ये देखिए, इस तरह से हमारी ये पीछे गले में पट्टी लग गई है। अब हम इस पट्टी को अंदर की तरफ पलटेंगे। ये देखिए ऐसे, लेकिन उससे पहले हम कंधे जोड़ लेंगे दोनों पीसीस के। ये देखिए, सीधे पे सीधा करके रख लिया है और जो पट्टी है वो बाहर की तरफ निकाल ली है और इस तरह से हम सिलेंगे, सिलाई लगाएंगे। पट्टी बाहर की तरफ निकली हुई है, इस पट्टी को हम बुकरम के ऊपर चढ़ा देंगे। ये देखिए इस तरह से, दोबारा देखिए इस तरह से चढ़ा देंगे और लगभग आधा इंच की हम सिलाई लगा रहे हैं। यहाँ पक्का कर लेंगे और सिलाई हटा देंगे। ये देखिए ऐसे, इस तरह से हम इस गले को जब हम खींचेंगे तो ये इतनी फिनिशिंग के साथ हमारे ये गले की सिलाई लग जाती है मुड्ढे की। और ऐसे ही हम दूसरी तरफ लगा लेंगे सिलाई, सेम इसी तरह से। ये देखिए इस तरह से लगा लेंगे। ये देखिए दोनों तरफ हमने सिलाई लगा ली है। अब हम चाहें तो इसमें पीछे गले में तुरपाई कर सकते हैं या हम सिलाई कर सकते हैं। तो मैं इसमें सिलाई लगा रही हूँ इस तरह से। अब हम इसमें सिलाई लगाएंगे, बिल्कुल किनारी पर सिलाई लगाते चले जाएंगे। और ये हमारा लगभग पीछे का गला भी तैयार हो चुका है। ये देखिए, ये देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ पट्टी लगी है और उतनी ही फिनिशिंग के साथ सीधी तरफ से भी नज़र आता है ये गला। तो ये हमारा पीछे गला बन गया है, यानी आगे और पीछे दोनों तरफ का गला बनकर तैयार हो चुका है। अब हम इस सूट की फिटिंग करेंगे। ये देखिए फिटिंग के लिए हमने निशान पहले ही लगाया हुआ है, जब हम Cutting करते हैं तभी लगा लेते हैं। इसी निशान को हम दूसरी तरफ छाप लेंगे इस तरह से रखकर। ये देखिए ऐसे बिल्कुल बराबर करके रख लेंगे इसको और इसको हम ऐसे छाप लेंगे हाथ से। ये देखिए, और इसको चौक से डार्क कर लेंगे। अब हम इस सूट की ईज़िली फिटिंग कर सकते हैं। दोनों तरफ हम निशान लगा चुके हैं, इधर भी और इधर भी। अब हम इसकी सिलाई बहुत ही इजी तरीके से लगा सकते हैं। तो ये देखिए अब हम इसकी सिलाई करेंगे इस तरह से पक्का करके निशान निशान पर हमें सिलाई चलानी है।
इस तरह से हम निशान पर सिलाई चलाते रहेंगे। ये चाक का जहाँ पर निशान है वहीं से हम सिलाई को वापस ले लेंगे। चाहे तो पूरी डबल कर दें या थोड़ी दूर तक तो वापस लेनी ही होती है। इस तरह से एक तरफ फिटिंग लग गई है। सेम इसी तरह से हमें दूसरी तरफ भी फिटिंग लगा लेनी है। ये देखिए, इधर भी हम फिटिंग लगा लेंगे सेम इसी तरह से जैसे हमने उधर लगाई है, निशान पर ही सिलाई चलाकर। ये देखिए, दोनों तरफ हमने फिटिंग की सिलाई लगा ली है, इधर भी और इधर भी, यानी राइट लेफ्ट दोनों तरफ की सूट की फिटिंग हो चुकी है। गला भी हमारे सूट का बन चुका है। अब हमारे सूट में रह गई बाजू। तो बाजू के लिए हमें क्या करना है, बाजू जो हमने पहले Cutting करके रखी हुई है वो लेंगे। बाजू की Cutting का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये मैंने फुल स्लीव्स काट के रखी हुई थी पहले ही। सबसे पहले हमें बाजू में आगे की तरफ सिलाई लगा लेनी है। अगर हमें तुरपाई करनी है तो कच्ची सिलाई लगाएंगे और अगर हमें सिलाई वाली ही पहननी है तो पक्की सिलाई लगा लेंगे इस तरह से। ये देखिए, सिलाई लगा ली है हमने। दोनों बाजू में हमने ये सिलाई लगाकर तैयार कर ली है बाजू। ये देखिए इस तरह से। अब हम बाजू की फिटिंग करेंगे इस तरह से मोड़ कर बाजू को, जितनी भी हमें फिटिंग बाजू की चाहिए। अगर हमारे पास सूट है तो हम सूट से नाप लेंगे या फिर इंची टेप से हम जितनी भी चाहिए उतनी लेकर निशान लगा लेंगे। ये तो नीचे की गोलाई हो गई। अब मुड्ढे की गोलाई हम किस तरह से नापें, तो सूट के इस हिस्से से हम नापेंगे बाजू का मुड्ढा लेकर। ये देखिए, सिलाई से हम नापना शुरू करेंगे। इस तरह से खींचेंगे नहीं बाजू को, और जहां हमारी फिटिंग की सिलाई आ रही है उससे थोड़ी पीछे ही निशान लगाएंगे, बिल्कुल बराबर ना करके थोड़ी सी पीछे से निशान लगा लेंगे। और आगे जो हमारी गोलाई है उस निशान को मुड्ढे की गोलाई के निशान से मिलाकर सिलाई लगाना शुरू कर देंगे। देखिए ऐसे। और यहाँ से भी हम बाजू में भी सिलाई वापस ले लेते हैं थोड़ी, चाहे तो डबल कर सकते हैं। इस तरह से हमारी बाजू की सिलाई भी लग गई है। अब हम बाजू को सीधा कर लेंगे, सूट को उल्टा ही रहने देंगे। ये देखिए, हमने बाजू सीधी कर ली है। इसको अब हम लगाएंगे सूट में।
ये देखिए बाजू की आगे की Cutting है, तो जिधर सूट की आगे की Cutting इस साइड ही आ रही है वहीं हमें ये वाली बाजू लगानी है। इधर लगाएंगे हम ये वाली बाजू, तो बाजू सीधी और सूट उल्टा, और इसके मुड्ढे के अंदर हम बाजू को ऐसे डाल देते हैं इस तरह से, और सिलाई से सिलाई मिलाकर हम तब सिलाई लगाना शुरू करते हैं। तो पहले हम बाजू की और सूट की फिटिंग की सिलाई से सिलाई मिलाकर पहले बाजू को हम नापेंगे। इस तरह से पहले हम बाजू को नापेंगे कि बाजू छोटी तो नहीं है। वैसे जो तरीका मैंने आपको बताया है इससे बाजू छोटी नहीं रहती है, बिल्कुल सही बैठती है। इस तरह से हम नापेंगे तो ये देखेंगे कि बाजू हमारी एक इंच बड़ी बैठ रही है। अगर आपकी बाजू एक इंच बड़ी बैठती है तो बिल्कुल सही आएगी सिलाई में, और अगर बराबर बैठती है तो बाजू कई बार सिलने में टाइट हो जाती है। तो बाजू हमेशा थोड़ी सी बड़ी बैठनी चाहिए, आधा या एक इंच। और फिर ऐसे ही हम सिलाई लगाना शुरू कर देंगे। ये देखिए इस तरह से जिस गोलाई में हम नाप रहे थे वैसे ही हम सिलाई लगाना शुरू कर देंगे। और ये देखिए हमारी बाजू ना छोटी बैठी ना बड़ी बैठी, बिल्कुल सही बैठी है। इस तरह से हमारी ये बाजू लग गई है। सीधा करके देखेंगे, देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ हमारी ये बाजू लगी है, बिल्कुल भी सिकुड़न नहीं है, झोल नहीं है। नीचे फिटिंग में भी कहीं भी सिकुड़न या झोल नहीं है, और बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारी ये बाजू लग गई है। ऐसे ही हम सूट की दूसरी बाजू भी लगा लेंगे, सेम इसी तरह से। बाजू लगाने के बाद ये जो फिटिंग हमने लगाई थी इस पे जो कमर का निशान है, जहाँ पर कमर आती है वहाँ पर हम हल्का सा कट लगाएंगे ताकि सूट में फिनिशिंग आ जाए। ये देखिए दोनों साइड लगा देंगे। देखिए इस तरफ लगा दिया, दूसरी तरफ भी इसी तरह से लगा देंगे कमर के सामने जहाँ कमर का ढाल आता है वहाँ। अब सूट को सीधा कर लेंगे। ये देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ और कितना ईजिली हमारा ये सूट सिलकर तैयार हो चुका है। देखिए बाजू, गला, फिटिंग सब बहुत ही अच्छी तरह से हुई है इस सूट की। और इसके बाद हमें जो सूट का नीचे का हिस्सा है वो मोड़ना रहता है, चाक और दामन, तो उसको भी हम मोड़कर तैयार कर लेंगे। ये देखिए मैंने दामन और चाक मोड़ लिए हैं। सूट में एक बात हमेशा याद रखें, पहले आप दामन मोड़ें उसके बाद चाक मोड़ें।
ये देखिए, हमने ये चाक मोड़ लिए हैं, दामन भी मोड़ लिया है। इसमें हम तुरपाई कर लेंगे और उसके बाद ये सूट बिल्कुल कंप्लीट है। बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारा ये सूट सिल चुका है। I hope आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.